Welcome friends, आज हम लोग जानेंगे किस तरह से Property Tax Dues अमाउंट पता किया जाता है। अगर आपका प्रॉपर्टी Ahmedabad Municipal Corporation के अंतर्गत आता है, प्रॉपर्टी हाउस, फ्लैट, शॉप या ऑफिस हो सकता है, तो आज हम लोग जान सकेंगे किस तरह से आप अपने प्रॉपर्टी का आउटस्टैंडिंग यानी बकाया राशि जानेंगे। तो चलिए जानते हैं। ये आपको गूगल का सर्च बार में टाइप करना है अहमदाबाद सिटी। अहमदाबाद सिटी टाइप करके सर्च करते हैं, आपके स्क्रीन पर दिखाएगा AMC ahmedabadcity.gov। इसका official link मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पर आप जाकर लिंक पर क्लिक करके डायरेक्ट Ahmedabad Municipal Corporation का ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं। तो चलिए अब अहमदाबाद सिटी इस लिंक पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करते ही ये आपको Ahmedabad Municipal Corporation का ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चला जाएगा। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये Ahmedabad Municipal Corporation का ऑफिशियल वेबसाइट है। अब आपको करना क्या है, देखिए आपके लेफ्ट साइड के टॉप ऊपर में देखिए तीन डैश दिखा रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही इस तरह के आपके पास मेनू आ जाते हैं, the city corporations online services. आपको ऑनलाइन सर्विसेज पर क्लिक करना है। ऑनलाइन सर्विसेज पर क्लिक करते ही इस तरह के आपके पास सब मेनू आ जाते हैं। यहाँ देख सकते हैं पहला दिया है प्रॉपर्टी टैक्स, आपको प्रॉपर्टी टैक्स पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह के आपके स्क्रीन पर फिर आ जाता है pay property tax, property tax dues. हम लोग को अभी Property Tax Dues जानना है, तो सेकेंड नंबर जो ऑप्शन है Property Tax Dues पर आपको क्लिक करना है। Property Tax Dues पर क्लिक करते ही आपके स्क्रीन पर इस तरह का आ जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं टेन टेनेमेंट डिटेल्स, यानी कि आपको टेनेमेंट नंबर आपको डालना है। ये आपको कहाँ मिलेगा, ये आपको प्रॉपर्टी टैक्स का बिल में मिलेगा। प्रीवियस जो प्रॉपर्टी टैक्स है या म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का जो आपका म्यूटेशन का सर्टिफिकेट है टैक्स प्रॉपर्टी का, उसमें मिलेगा। देखिएगा ये पंद्रह डिजिट का होता है, फिफ्टीन डिजिट्स का होता है। पंद्रह डिजिट का नंबर यहाँ पर आपको डालना है। डालने के बाद आपको सर्च ड्यूज़ पर क्लिक करना है। सर्च ड्यूज़ पर क्लिक करते ही आपके जितने भी अमाउंट प्रॉपर्टी टैक्स का ड्यू है वो सारे लिस्ट आपके डिटेल्स में आ जाएंगे। अगर आप चाहते हैं सर्च पेड, आपने जो टैक्स पेड कर दिए हैं उसका डिटेल्स जानने के लिए, तो आपको सर्च पेड पर क्लिक करना है। अभी हम लोग सर्च ड्यूज़ पर क्लिक करते हैं। एक उदाहरण के तौर से मैं एक नंबर यहाँ डालता हूँ, टेनेमेंट नंबर फिफ्टीन डिजिट का। उसके बाद सर्च ड्यूज़ पर क्लिक करता हूँ, देखता हूँ क्या आता है। सर्च किया करते हैं इस तरह का यहाँ पर आपके स्क्रीन पर आ जाएगा। देख सकते हैं ओनर नेम, आपका ओनर नेम आ जाएगा, ऑक्यूपायर, Zone name, ward name, property address, सारा डिटेल्स आपके स्क्रीन पर आ जाएगा। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर आपका फाइनेंशियल ईयर, ड्यूज़, जितने भी ड्यूज़ है इसके डिटेल्स यहाँ पर आपके स्क्रीन पर आ जाएगा। उसके बाद आप चाहे तो यहाँ से प्रिंट ऑप्शन पर क्लिक करके प्रिंट आउट भी आप प्रॉपर्टी ड्यूज़ का निकाल सकते हैं। आप अपने प्रॉपर्टीज़ का ड्यूज़ डिटेल्स निकाल सकते हैं। Thank you for watching this video. अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस तरह का वीडियो के लिए।